तो है गाइस, देखिए इस ड्रेस की cutting और स्टिचिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। ये जो पिक्चर है मेरी एक सब्सक्राइबर ने Instagram पर सेंड किया था, तो उन्हीं की रिक्वेस्ट पे मैं इसको बना रही हूँ। एक्चुअली उन्होंने वीडियो सेंड किया था। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। तो आप लोग मुझे अब तक Instagram पर फॉलो नहीं किए हैं तो ज़रूर फॉलो कीजिए और इस तरह की पिक्चर जो है वहाँ पर आप लोग मुझे सेंड कर सकते हैं। तो मैंने वीडियो लाने में बहुत देर कर दी हूँ, तो मेरी थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो गई थी, इसीलिए मैंने वीडियो को थोड़ा सा लेट हो चुका है मेरा। ठीक है, तो कोई बात नहीं, चलिए इस वीडियो की cutting और इस ड्रेस की cutting और स्टिचिंग देखते हैं हम। तो देखिए इसको बनाने के लिए मैंने ये कॉटन सैटन फैब्रिक लिया है। ये कॉटन भी है और सैटन की तरह भी दिखता है, ठीक है, बट ये कॉटन है। ठीक है गाइस, देखिए थोड़ा सा ये हल्का सा ऐसा लगेगा कि ये सैटन है, बट ये कॉटन फैब्रिक है। ठीक है, आप कोई भी फैब्रिक इसमें ले सकते हैं। थिक वाला जॉर्जेट फैब्रिक रहेगा तो इसमें ज़्यादा अच्छा रहेगा गाइस, तो इसका जो लुक है वो बहुत ही अच्छा आता है। ये मेरे पास रखा हुआ था इसलिए मैंने इसको बना दिया है। ठीक है, तो आप ये देखिए मैंने ये कितना फोल्ड करना है। आपका चेस्ट जितना भी हो उसका फोर्थ पार्ट लीजिए आप लोग, उसमें 1.5 इंच मार्जिन लीजिए। उसके बाद आप इसको इसमें 4 इंच एक्स्ट्रा इसमें ले लेना है, उतना फैब्रिक इसमें आपको फोल्ड कर देना है। ठीक है, मेरे मेजरमेंट में देखिए 14 इंच पे आ रहा है और यहाँ से आपको लेंथ जितनी भी आपको रखनी हो उतने लेकर आप लोग इसमें ले सकते हैं। 36 की मेरी लेंथ है तो मैंने 2 इंच इसमें प्लस कर दिया है, तो 38 इंचेस मैंने इस तरह से ये ले लिया है। देखिए 38 इंचेस हो गया, तो ये मैंने कट कर लिया अभी। और यहाँ से देखिए मैंने 14 इंचेस लिया है। ठीक है, तो बस बस इतना ही हमने करना है। और ये जो साइड का जो फैब्रिक है हमारा, ये हम हटा देंगे, अपनी स्लीव बनाएंगे इसमें। तो ये मेरा 14 इंच हो चुका है। अब यहाँ से देखिए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देते हैं सबसे पहले यहाँ से, और यहाँ पर हम अपना सबसे पहले शोल्डर लगाएंगे, जो कि मेरा 14 इंच का शोल्डर है, उसका हम हाफ लगाएंगे 7 इंच पे इस तरह से। और यहाँ पर हम अपने आर्म होल के लिए लगाएंगे 7 इंच पे इस तरह से। और यहाँ से हम अपनी वेस्ट लेंथ लगाएंगे 15 इंच पे। अगर आप चाहो तो यहाँ पर हिप लेंथ लगा सकते हैं, बट मुझे इसकी ज़्यादा नीड नहीं है तो मैं इसमें नहीं लगाऊंगी। ये देखिए अब हम इसको इस तरह से सीधा सीधा ड्रॉ कर देंगे। तो ये हो गया अभी हमारा। तो अब देखिए यहाँ पर मैं 7 इंच पे ही लगाऊंगी, 1 इंच पीछे कर दूंगी फ्रंट के आर्म होल के लिए।
तो यहाँ से भी मैं इसको इस तरह से सीधा कर दूँगी। तो ये हो गया अभी हमारा। तो देखिए अब हम यहाँ पर अपना चेस्ट लगाएंगे। आपका चेस्ट जितना भी हो, मेरा थर्टी सिक्स का चेस्ट है, मैं इसको फोर से डिवाइड कर रही हूँ और वन पॉइंट फाइव इंच मार्जिन मैंने इसमें ले लिया है, ठीक है। और यहाँ पर भी आपका वेस्ट राउंड जितना भी हो उसको फोर से डिवाइड कीजिए और यहाँ पर लगा दीजिए। मेरा सेवन इंच पे है तो मैं यहाँ पर सेवन इंच पर ही लगाऊंगी और वन पॉइंट फाइव इंच मार्जिन मैं इसमें ले लूँगी इस तरह से, जैसे कि मैं स्क्रीन पर भी लिख रही हूँ, देख लीजिए आप लोग। तो ये स्मॉल साइज़ मैं बना रही हूँ थर्टी सिक्स का। तो आर्म होल का शेप मैंने इस तरह से दे दिया है। अब ये जो दोबारा मैं जो लाइन लगा रही हूँ ये हमारा मार्जिन है जो एक्स्ट्रा हमने डेढ़ इंच लिए हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं एक ढाई इंच पे एक इस तरह से चढ़ा रही हूँ। ये कॉटन है तो ये मैं ढाई इंच पर ही चढ़ाया है मैंने, इससे ज़्यादा नहीं किया है। और अब हम इसको इस तरह से ज्वाइन कर देते हैं। हमें बिल्कुल ए लाइन शेप की तरह ही कुर्ती बनाना है, बस इसकी जो लेंथ है वो कम है। तो गाइज अगर आप लोगों का जो हिप है वो ज़्यादा है तो आप इस तरह से हिप लेंथ लगाइए, उसके बाद आप इस तरह से जैसे आपने चेस्ट में लगाए हैं बिल्कुल वैसे ही लगाकर वन इंच एक्स्ट्रा लगाना होगा आप लोगों को, क्योंकि हिप में जो है हम चाक ओपन नहीं रखते हैं तो ये फिट हो जाता है, इसलिए वन इंच आप एक्स्ट्रा ही लगाकर इसमें लगा लीजिएगा, ओके। तो चलिए अब देखिए यहाँ से मैं इस तरह से हाफ कर देती हूँ शेप देने के लिए हमने ये ये बहुत आसान तरीका है और यहाँ से हमने इसको शेप दे देना है, बस इतना ही करना है हमने। तो ये हो गया। अभी देखिए यहाँ से मैं थ्री इंच का नेक लगा रही हूँ, नेक की चौड़ाई, और हाफ इंच शोल्डर डाउन कर रही हूँ और यहाँ से इसको इस तरह से ज्वाइन कर दूँगी। तो ये हो गया अभी हमारा। देखिए ये फ्रंट का आर्म होल हमने इस तरह से शेप दे दिया है। तो बस इतना ही करना है हमने। अब इसको कट कर लेना है फटाफट से। तो देखिए ये A line kurti हमारी कट हो चुकी है, बट इसमें सिर्फ इतना है कि ये जो इसकी लेंथ है ये मैंने कम रखा है, ठीक है, क्योंकि इसका जो पैटर्न है बिल्कुल ये वैसे ही है, इसीलिए मैंने इसको कम ही रखा है, ठीक है। तो ये फ्रंट का आर्म होल कट कर लेते हैं इसमें भी देखिए। तो ये हो गया अभी हमारा। अब ये नीचे जो हमने शेप दिए हैं इसको भी हम कट कर लेते हैं इस तरह से। देखिए ये वाला, ये वाला, ठीक है। तो ये हो गया अभी हमारा। ये A line kurti हमारी तैयार हो चुकी है। अब ये स्लीव के लिए देखिए फैब्रिक मैंने ले लिया है, जो साइड में हमारा फैब्रिक निकला हुआ था।
ठीक है। तो अब देखिए इसी फैब्रिक को मैं इस तरह से फोल्ड करूँगी, अपने चेस्ट का फोर्थ पार्ट लूँगी। नाइन इंच होता है मेरा, उसमें मैंने हाफ इंच माइनस कर दिया है, यानी कि साढ़े आठ इंच पे मैंने इसको ले लिया है, ठीक है। और ट्वेंटी इंचेस मैंने स्लीव लेंथ ली है और थ्री इंच पे एक यहाँ पर निशान लगा रही हूँ मैं, ठीक है गाइस। तो अभी देखिए इसको मैं यहाँ से इस तरह से तिरछे में एक लाइन लगा देती हूँ और यहाँ से इस तरह से इसको शेप दे देती हूँ, ठीक है। तो ये हो गया अभी। अब देखिए यहाँ पर हम अपना स्लीव राउंड लगाएंगे। साढ़े चार इंच मेरा स्लीव राउंड है और one point five inch margin मैं इसमें लेकर इस तरह से शेप पट्टी से मैं इसको शेप दे दूँगी। तो ये नॉर्मल स्लीव हमारी बन जाती है। तो ये कट कर लेते हैं अभी। तो बस इतना ही करना है हमने। स्लीव तो बहुत ही आसान होती है कट करना, इसमें कुछ इतना ज़्यादा परेशानी नहीं आती है। अब ये जो बचा हुआ फैब्रिक है इसमें हम अपनी नेक के लिए इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो चलिए ये स्लीव का आप शेप दे देते हैं हम इसमें। तो मैंने इसमें पैंट के साथ इसको रेडी किया है गाइस। पैंट मैंने इसमें नहीं बताया है, कई सारी वीडियोस में मैंने पैंट की cutting बता दी है, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ से नोच लगा देते हैं एक हमारे फ्रंट के आर्म होल के लिए। तो चलिए अब इसको साइड में रख देते हैं। देखिए नेक बनाने के लिए मैंने पेपर फ्यूजिंग लिया है इस तरह से, और ये कितना लिया है और कैसे हम इसको लेंगे ये मैं आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो देखिए ये मैंने साढ़े चार इंच इस तरह से लिया है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देते हैं और यहाँ से मैं लगा रही हूँ थ्री इंच पे, ये थ्री इंच पे लगा दिया है मैंने अभी। और यहाँ से मैं नेक ले रही हूँ फाइव इंच पे। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें नेक लगा सकते हैं। मैं फाइव इंच पे लगाया है मैंने, छोटा नेक रखा है। और यहाँ से भी इस तरह से एक बॉक्स बना देते हैं। ये देखिए एक थ्री इंच का ये हमारा बॉक्स बन चुका है चौड़ाई में। और यहाँ से हम इस तरह से एक राउंड शेप देते हुए यू शेप जैसा मैंने नेक इसमें रखा है, ठीक है। तो ये हो गया अभी। अब देखिए मैं यहाँ से 1.5 इंच का ये मार्जिन छोड़ दूँगी इसमें और हमारा जो बैक नेक है उसको मैं इसमें लगा दूँगी। तो ये देखिए ये मार्जिन मैंने छोड़ा है 1.5 इंच। तो ये हो गया अभी। अब देखिए यहाँ से एक फिर से सीधा कर देते हैं और यहाँ से मैं रख रही हूँ 2.5 इंच पे मार्जिन। ये देखिए ये नेक है हमारा बैक नेक, ढाई इंच का नेक रखा है मैंने और हम इसको भी थ्री इंच का ही एक इस तरह से बना लेंगे और इसी में हम अपना नेक जो है वो ड्रॉ कर देंगे। इसको भी मैंने गोलाई में ही रखा है और यहाँ पर भी 1.5 इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसमें हम शेप दे देंगे।
ये देखिए इस तरह से। तो ये हो गया अभी हमारा। तो अब इसको सबसे पहले यहाँ से कट कर लेते हैं। तो ये हो चुका है। अब इसको हम इस तरह से कॉपी कर लेंगे जैसा कि मैंने बताया है। देखिए ये सेंटर लगाना बहुत ज़रूरी है। तो ये हो चुका है गाइस। अब देखिए इसको हम हाफ इंच पे इस तरह से मशीन पे फोल्ड कर लेंगे। तो गाइस एक नेक जो है मैं आप लोगों को बनाकर दिखा देती हूँ, बाकी का जो है मैं नहीं बताऊँगी। तो ये देखिए मैंने फ्रंट लिया है अभी फ़िलहाल के लिए, क्योंकि हमें इसकी ज़्यादा ज़रूरत है अभी। तो मैं फ्रंट का जो नेक है वो बनाकर दिखा देती हूँ। तो हमने जो लाइन इसमें सेंटर में लगाए हैं निशान, उसको हम पकड़ते हुए कुर्ती में भी मैंने सेंटर बनाया है, ठीक है। और इस तरह से पिन से हम सेट करेंगे। अगर आप लोग बिगनर्स हैं तो इस तरह से सेट करके ही आप लोग इसमें नेक बनाइएगा। तो ये देखिए जैसा हमने निशान लगाया है उसी निशान पे मैंने इसको सिल दिया है। और इसको थोड़ा-थोड़ा फैब्रिक छोड़ते हुए इसको कट कर देते हैं और यहाँ से छोटे-छोटे कट लगा देते हैं। और जो हमारा नेक का फैब्रिक है उस पर सिलाई लगाना है। तो बस इतना ही होता है, हमें नेक फोल्ड करना बहुत आसान होता है। तो ये नेक हमारा बन चुका है, ठीक है। तो चलिए अभी इसको रख देते हैं। अभी जो जिस तरह से हमने ये फ्रंट नेक बनाए हैं बिल्कुल उसी तरह से ये बैक जो है हम इसको भी बना लेंगे। तो चलिए इसको मैं बना लेती हूँ, फिर मैं आगे का आप लोगों को बताती हूँ हमने आगे अभी क्या करना है। तो देखिए ये फ्रंट मैंने इस तरह से लगा दिया है और एक पीस और लिया है। देखिए गाइस ये मैंने कितना लिया है ये मैं आप लोगों को बता देती हूँ। इस अपनी जो फुल लेंथ होती है कुर्ती की उससे हमने टेन इंच इसमें एक्स्ट्रा लेना है लेंथ में, ठीक है। लेंथ में मैं बता रही हूँ टेन इंच हमने इसमें एक्स्ट्रा लेना है। बाकी जो हमारा चेस्ट का फोर्थ पार्ट होता है उतना ही लेना है और 1.5 इंच मार्जिन इसमें लेते हुए इसको ले लेना है, ठीक है। जैसे मेरा 36 का चेस्ट है उसका फोर्थ पार्ट होता है नाइन इंच, तो मैंने 1.5 इंच मार्जिन इसमें ये लेकर साढ़े दस इंच पे ये फैब्रिक की चौड़ाई ले ली है मैंने। आप लोगों को भी बिल्कुल इसी तरह से करना है, चाहे वो कोई भी मेजरमेंट हो, ठीक है। तो ये टू पीस लिया है देखिए मैंने इस तरह से टू पीस है ये हमारे। तो आप सबसे पहले देखिए हम अपना वेस्ट लेंथ लगाएंगे यहाँ पर 15 इंच पे, ठीक है। वेस्ट लेंथ लगाया है मैंने 15 इंच पे लगाया है। अब हम यहाँ पर देखिए अपना जो बेल्ट है वो फ्रंट वाला जो बेल्ट है हमारा वो यहाँ पर लगाएंगे। देखिए ये मैंने बेल्ट भी बनाकर रखा है। ये इसकी जो लेंथ है बेल्ट की ये थर्टी इंचेस है, ये देखिए थर्टी इंचेस। और इसको हम यहाँ पर रखेंगे जहाँ पर मैंने वेस्ट लेंथ का निशान लगाया है, बिल्कुल वहाँ पर हम इसको रखते हुए इसको सिल देंगे। तो यहाँ से देखिए मैं कैसे इसको सिलेंगे बता देती हूँ। तो मैं यहाँ से पिन से इसको लगा दिया है मैंने, अभी हिलेगा नहीं है। अब यहाँ से इसको सिलना शुरू कर देंगे, ये देखिए यहाँ से, और ये पूरा हमने इसको सिल देना है, ठीक है। और इसको कहाँ तक हम स्टॉप करेंगे ये मैं सिलने के बाद ही बताऊंगी आप लोगों को। देखिए ये सिल दिया और फोल्ड कर दिया मैंने, सीधा कर दिया इसको। और ये देखिए जहाँ तक हमने अपनी टॉप की लेंथ है वहाँ तक हमने इसको इस तरह से सिल देना है। तो देखिए मैंने कैसे इसको सिला है, ये देखिए बिल्कुल फैब्रिक हमारा नहीं दिख रहा है। मैंने इस तरह से सिला है और इसको इस तरह से तिरछे में सिलकर एक कट लगा दिया है, ठीक है। कट लगाकर इसको फोल्ड कर दिया है ताकि फैब्रिक के जो धागे हैं वो अंदर ही रहे, बाहर ना निकले। तो अब हम अपना फ्रंट लेंगे। ये हमारा फ्रंट है, देखिए ये नीचे से भी मैंने फोल्ड कर दिया है, डबल फोल्ड करते हुए सिल दिया है मैंने, रेडी कर दिया है इसको। अब ये जो हमने बनाए हैं इसको हमने, ये जो हमारा नेक है यहाँ रखना है, ठीक है। जिस तरह से मैं बनाई हूँ उस तरह से आप लोग भी बनाएंगे तो ये बराबर आप लोगों का ये अच्छे से फिट आएगा, ठीक है। तो देखिए देखिए परफेक्ट ये हमारी कुर्ती के लेंथ के अकॉर्डिंग आ रहा है, ठीक है। बाकी जो नीचे एक्स्ट्रा है वो टेन इंच है हमारा। ओके गाइस, तो चलिए अभी देखिए मैं इसको पिन से यहाँ पर अच्छे से सेट कर देती हूँ ताकि ये आगे पीछे ना हो यहाँ से। और इसको भी मैं यहाँ से पिन से इसको सेट कर देती हूँ। अभी हम इसको निकाल देंगे गाइस, बट मैं इसको आ, सेट कर रही हूँ इसीलिए ताकि हम इसको अपने कुर्ती के अकॉर्डिंग कट कर लेंगे, ठीक है। इसलिए मैं इसमें पिन से इसको अच्छे से सेट कर रही हूँ। गाइस वीडियो को प्लीज़ पूरा देखा कीजिए, ओके। तो आप देखिए इसको पलट देते हैं यहाँ से, ये फैब्रिक नहीं हिलेगा अभी, डोंट वरी। ये देखिए अब ये जो कुर्ती हमने कट किए हैं एज it is हम इसको कट कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा निकला हुआ है बाहर इसको हम कट करके यहाँ से हटा देंगे, ठीक है। ये देखिए कुछ इस तरह से, तो देखिए ये कट गया अभी हमारा। ये देखिए ये हो चुका है, तो ये हमारी कुर्ती के अकॉर्डिंग कट हो चुका है अभी। तो अब ये जो दूसरा वाला बेल्ट है ये वाला हम यहाँ पर रखेंगे। अपना जो वेस्ट लाइन का नोच हमने लगाए थे देखिए यहाँ पर हमने इसको दूसरा वाला बेल्ट जो है ये रख दिया है, ठीक है। तो अब ये देखिए ये रेडी हो चुका है अभी हमारा फ्रंट का। अब हम इसमें ये जो लेस है ये मैं यहाँ लगा दूँगी। अब पिन हटा देती हूँ मैं यहाँ से, क्योंकि हमने सिलने से पहले जो है इसमें ये लेस को इसके साथ लगाना है। ये देखिए यहाँ से देखिए ये ओपन हो गया, ठीक है। तो अब सबसे पहले इस पर हम ये लेस जो है ये बहुत ही आसानी से मिल जाती है गाइस, बहुत ही ये चीप प्राइस में मिलती है लेस, ये बहुत आसानी से मिलने वाली लेस है, ठीक है। तो इसके ऊपर इस तरह से लेस रखते हुए हम इसको एक स्टिच लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए ये जो बैक नेक मैंने आप लोगों को बताया था, ये बैक मैंने रेडी कर लिया है। और यहाँ से हम इसका लेस लगाने के बाद शोल्डर को फोल्ड कर लेंगे, ठीक है।
शोल्डर जो है हमारा वो ज्वाइन कर देंगे एक दूसरे के साथ में। उसके बाद देखिए इस तरह से हम इसको खोल देंगे, ठीक है। तो देखिए अब हमने शोल्डर को ज्वाइन कर लिया है। अब ये जो स्लीव हमने कट किए थे यहाँ से डबल फोल्ड करते हुए सिल देना है हमने। उसके बाद हम अपनी कुर्ती में इस स्लीव को अटैच कर देंगे। होप कि आप लोगों को स्लीव लगाना आता होगा। तो यहाँ पर मैं ज़िप भी लगाऊंगी गाइस, क्योंकि मैंने इसको थोड़ा सा फिटिंग में ही बनाया है तो मैंने ज़िप इसमें लगा दिया है, ठीक है। तो देखिए दोनों स्लीव मैंने इस तरह से लगा दिए हैं और ये हमारी कुर्ती जो है इस तरह से अब हम उल्टा करेंगे यहाँ से, और जितना आप लोगों ने इसमें मार्जिन रखे हैं बिल्कुल उसी मार्जिन पे इस तरह से इसको सिल देंगे, ठीक है। 1.5 इंच हमने इसमें मार्जिन रखे थे, बिल्कुल उतना ही इसमें सिल देंगे। तो चलिए सिलने के बाद मैं आप लोगों को बताती हूँ ये हमने कैसे इसको अच्छे से, ये जो बेल्ट है हमारा इसको हम अंदर की तरफ ही रखेंगे। देखिए ये वाला इसको अंदर की तरफ ही रखना है और उसके बाद देखिए इस तरह से हमने इसको सिल देना है। अब जो हमारा दामन है वो हमने ऑलरेडी उसको फोल्ड करके रखे हैं। तो देखिए गाइस कुछ इस तरह से हमारी कुर्ती जो है वो रेडी हो चुकी है। देखिए साइड की सिलाई हमारी लग चुकी है, ये देखिए इस तरह से, और यहाँ से ये हमारे बेल्ट जो है ये रेडी है, ठीक है। तो गाइस अभी जो हमने लेस पैच जो हमने बनाए हैं वो इसी लेस के साथ हमने बनाए हैं। ये जो हमारा फ्लावर है इसको मैंने सिंगल सिंगल फ्लावर कट कर लिया है। ये देखिए ये जो हमारी लेस है इसी में से इस तरह से मैंने फ्लावर कट किए हैं छोटे छोटे से। इसी फ्लावर को मैंने इस तरह से यहाँ पर शोल्डर पे मैंने इसकी शुरुआत शोल्डर से की है। ये देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से मैंने इसको सेट कर दिया है। आप किसी भी तरह से इसको सेट कर सकते हैं। ये देखिए एक ट्रायंगल बना लीजिए, इसमें आप किसी भी तरह से अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर सकते हैं। मैंने इसको जैसे जैसे ये सेट किए वैसे वैसे ये अपने आप बनता गया। मैंने इसको बस कुछ ख़ास इसमें नहीं किया है, बस इसको सेट कर दिया है मैंने इसके ऊपर। ये देखिए कुछ इस तरह से, ये देखिए बस इतना ही हमने इसको सेट कर देना है। तो आप लोग भी कुछ इस तरह से कर सकते हैं। तो मैंने इसमें कुछ पल्स लिए हैं ब्लैक में, ये देखिए इसके साथ मैं इसको अटैच कर दूंगी। पहले मैं इसको एक स्टिच लगाऊंगी, मशीन स्टिच, उसके बाद इस पल्स को मैं अपने नीडल से इसको लगा दूंगी, ठीक है। तो बस इतना ही करना है। हमारी जो कुर्ती है वो बहुत आसान हो गई है, हमने हमारे सिल चुका है ये कुर्ती अभी, ठीक है। तो चलिए इसको भी मैं अच्छे से रेडी कर देती हूँ। और ये पैंट मैंने स्ट्रेट पैंट मैंने इसमें बनाया है और ये जो लेस है हमारी ब्लैक वाली इसमें भी हम इसको लगा देंगे, जैसा कि आप लोगों ने पिक में देखा था थंबनेल पे, ठीक है। तो गाइस वीडियो कैसी लगी आप लोगों को ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए मेरी वीडियोस को और फॉलो कीजिए मुझे Instagram पर और फेसबुक पर भी। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा नेक्स्ट वीडियो की। और इसी तरह की वीडियो जो है वो चैनल पर बहुत सारे अवेलेबल है, कई सारी डिज़ाइंस अवेलेबल है, आप वहाँ से देखकर इसको सबको सीख सकते हैं। और सभी के लिंक, Instagram की लिंक, सभी की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से चाहो तो देख सकते हैं। तो गाइज मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, दुआ में मुझे याद रखिए।